नमस्कार, आप देख रहे हैं N1 Live. मैं हूँ नेहा शुक्ला। स्वागत है आपका N1 debate में। हिमाचल में कांग्रेस को नया अध्यक्ष मिल गया है। पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के कद्दावर नेता स्वर्गीय वीरभद्र सिंह की पत्नी प्रतिभा सिंह को अध्यक्ष पद के लिए चुना गया है। मुकेश अग्निहोत्री को सीएलपी लीडर जबकि सुक्खू को प्रचार अभियान की कमान सौंपी गई है। प्रतिभा सिंह के काम में सहायता के लिए चार कार्यकारी अध्यक्ष भी नियुक्त किए गए हैं। हिमाचल कांग्रेस में इस बड़े फेरबदल से गुटबाजी पर कितनी लगाम लगेगी और क्या नई टीम विधानसभा चुनाव जीतने का लक्ष्य हासिल कर पाएगी? जानेंगे ऐसे कुछ और सवालों के जवाब हमारे आज की हिमाचल पॉलिटिकल एक्सपर्ट और सीनियर जर्नलिस्ट रंजू एरी जी से। रंजू जी, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने स्टूडियो में।
Thank you.
और सबसे पहले, क्या ये बीजेपी के लिए सीधा सीधा मैसेज है, डायनेस्टी पॉलिटिक्स कांग्रेस की पॉलिटिक्स का एक अहम हिस्सा बनी रहेगी, खासकर हिमाचल की बात की जाए तो?
सीधा सीधा मैसेज ये है कि जो वीरभद्र का वैक्यूम आया है, जो वीरभद्र की सिंपैथी है, जो लोगों के दिलों में आज भी एक्स सी एम वीरभद्र सिंह के लिए जो सिंपैथी है, सीधा सीधा मैसेज ये है कि हम उसको कैश करेंगे।
जी। हम्म।
कांग्रेस ने पूरी तैयारी कर ली है, क्योंकि अब कांग्रेस में जो हिमाचल कांग्रेस में जो डिफरेंसेस चल रहे थे, बहुत बड़े लेवल पे डिफरेंस है।
जी।
ऐसा लग रहा था कि शायद कांग्रेस टूट के दो हिस्सों में ही ना बंट जाए वहाँ पे हिमाचल में।
हम्म।
लेकिन आ, लगता है बड़ी देर बाद जो है कांग्रेस हाईकमान ने एक बड़ा सोचा समझा निर्णय लिया है, जो चार कार्यकारी अध्यक्ष भी बना दिए।
हम्म, हम्म।
एक तो कांग्रेस को फिलहाल टूटने से बचा लिया है और दूसरा एक सीधा मैसेज दिया है कि जो वीरभद्र सिंह की सिंपैथी है लोगों में, वो उसको कैश जरूर करेंगे।
जी। हम्म। जी, तो वीरभद्र सिंह की सिंपैथी यानी जो लिगेसी है वो अभी भी इतनी प्रोमिनेंट है हिमाचल प्रदेश में। 50 सालों से कद्दावर नेता वीरभद्र सिंह और उसके बाद चेहरे की तलाश में आखिर उसी फैमिली के पास गए। और ये भी खबरें आई थी रंजू एरी जी कि विक्रमादित्य काफी नाराज चल रहे हैं, पूरा परिवार काफी नाराज चल रहा था और इस एक तीर से हाईकमान ने कम से कम हिमाचल कांग्रेस में गुटबाजी को पूरी तरह से काबू में पा लिया है।
विक्रमादित्य का जहाँ तक ये था कि अगर वो हाईकमान भी शायद जानता और कांग्रेस के बहुत से जो सीनियर लीडर्स हैं वो भी एक बात तो मान के चलेंगे कि जो वीरभद्र की सिंपैथी है या तो वो विक्रमादित्य को मिलेगी या उनके परिवार के किसी सदस्य को मिलेगी।
हम्म। हम्म।
सो उनकी पत्नी, उनका बेटा, बीच में उनकी बेटी का नाम भी आ रहा था वीरभद्र सिंह जी कि वो भी एक्टिव पॉलिटिक्स में आ सकती हैं, लेकिन फिलहाल उसके कोई साइन दिखाई नहीं दे रहे।
जी। हम्म।
लेकिन अब जबकि अध्यक्ष उनको मिल गया है, चार कार्यकारी अध्यक्ष भी मिल गए हैं, तो एक तरह से कांग्रेस ने वो जो लॉस्ट एक बैटल है उसको जीतने की पहली तैयारी कर ली है।
हम्म, हम्म। हम्म।
अब इसके जवाब में वीर बीजेपी है या और अपोजिशन लीडर्स हैं, वो इसको डायनेस्ट पॉलिटिक्स की वो संज्ञा तो दे सकते हैं, ये एक कांग्रेस के खिलाफ हथियार के रूप में इस्तेमाल तो कर सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ बीजेपी से जो एक्स चीफ मिनिस्टर हैं मिस्टर प्रेम कुमार धूमल, उनके बेटे
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
हम्म।
अनुराग ठाकुर एक्टिव पॉलिटिक्स में है, केंद्र में मंत्री हैं और बहुत एक्टिव हैं।
जी।
यूपी इलेक्शंस में पूरे एक्टिव थे वो।
जी।
उनके छोटे बेटे आजकल बीसीसीआई में बहुत एक्टिव हैं।
हम्म।
तो ये जो एक डायनास्ट पॉलिटिक्स का जो बीजेपी कांग्रेस पे जो इल्ज़ाम लगाएगी या उसको एक इलेक्शन स्टंट बनाएगी, वो शायद यहाँ पर नहीं चलने वाला।
यानी आप कह रही हैं कि अगर वीरभद्र के परिवार पर ये आरोप लगाती है बीजेपी तो कांग्रेस के पास ये जवाब है कि धूमल परिवार यहाँ पर क्या कर रहा है, खासकर अनुराग ठाकुर का रोल जितना बड़ा हो जाता है हिमाचल प्रदेश में बीजेपी की राजनीति के तौर पर।
हम्म।
एक बात ये है रंजू एरी जी कि खुद जो सीएम जयराम है वो ये मानते रहे हैं कि सीएम जो एक्स सीएम थे वीरभद्र सिंह, उनकी लेगेसी ने जब पिछले विधानसभा के या फिर लोकसभा के उपचुनाव में कांग्रेस को जीत मिली और बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा, तो एक फैक्टर सीएम ने ये एक्नॉलेज किया था कि लेगेसी काम कर गई है। तो ये बीजेपी मान रही है और साथ ही साथ कांग्रेस का ये प्रतिभा सिंह पर दोबारा से भरोसा जताना ये साबित कर रहा है कि एक बड़ा जो है यहाँ पर कांग्रेस को बूस्ट मिल जाएगा प्रदेश में।
पिछली बारी स्टेट गवर्नमेंट होते हुए भी बीजेपी ने विधानसभा के जो बाई इलेक्शंस हुए और जो मंडी लोकसभा इलेक्शन हुआ, दे लॉस्ट ऑल।
हम्म। हम्म।
वो ठीक था, उस वक्त वीरभद्र सिंह जी की डेथ हुई थी और वो कांग्रेस को उसकी सिंपथी मिली, लेकिन उसकी ज़्यादा सिंपथी कांगड़ा रीजन में मिली, ये ये बहुत हैरानी वाली बात है, जो कि एक बीजेपी का गढ़ माना जाता है।
जी। जी, मंडी में खासा।
मंडी मंडी भी गढ़ है, लेकिन मंडी में अगर हम उस लोकसभा इलेक्शन का एक पूरा 24 विधानसभा सीट है मंडी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में, तो ये मान के चलिए कि 24 की 24 में, जबकि वो चीफ मिनिस्टर का एरिया है, चीफ मिनिस्टर का जिला है, उन 24 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बीजेपी को मार पड़ी है।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल।
कुछ में ठीक है, वो लीड भी की है, लेकिन ओवरऑल प्रतिभा सिंह की लीड रही है।
हम्म।
ये सबसे पहले तो ये चीफ मिनिस्टर के लिए बहुत बड़ी हार थी।
हम्म हम्म।
दूसरी बात यह कि प्रतिभा सिंह जो है वो करीब सात हज़ार वोट से जीती थी, लेकिन उसके साथ एक फैक्टर ये भी है कि उस समय उस इलेक्शन में नोटा में बारह हज़ार वोट पड़े थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
दैट मीन्स वो बारह हज़ार वोट जो था वो आ, हम ये तो नहीं कह सकते कि पूरे का बारह था कि हम किसी को पसंद नहीं करते, नहीं।
हम्म। हम्म।
अगर उसका पूरा एनालिसिस किया जाए तो वो जो बारह हज़ार वोट था नोटा का, वो वोट था जो लोग कांग्रेस को वोट नहीं करना, more than ninety percent of it, जो लोग कांग्रेस को वोट नहीं करना चाहते थे लेकिन बीजेपी से नाराज हैं।
हम्म हम्म।
अब ये ये जो नोटा वाला फैक्टर था, बाकी भी जो विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसीज में है वहाँ नोटा में बहुत बड़ी संख्या में वोट पड़ा।
जी।
तो ये एक क्लियर कट स्टेट गवर्नमेंट को मैसेज था कि फिलहाल हम आपके खिलाफ नहीं है, लेकिन आपसे नाराज़ ज़रूर हैं।
जी।
अब वो वो इलेक्शंस हुए, काफ़ी लंबा समय बीत गया और अभी भी इलेक्शंस को कुछ महीने हैं, तो लोगों की वो जो नाराज़गी थी, किन बातों पे नाराज़गी थी, हो सकता है बीजेपी ने कोई इंटरनल सर्वे कराया हो और उस नाराज़गी को दूर करने के प्रयास भी किए हों।
हम्म। जी।
ये हो सकता है मतलब पॉसिबिलिटी है इस चीज़ की।
ले, लेकिन जिस तरह से आप नोटा वोटर्स की बात कर रही हैं, तो क्या ये नोटा वोटर्स सीधे सीधे ऐसा लग रहा है कि आप इसे कैश करने की जुगाड़ में है? क्योंकि जिस तरह से यहाँ पर फोर्स या फिर एनर्जी लगा रहे हैं अरविंद केजरीवाल, उसे साफ लग रहा है कि पंजाब के बाद अब पूरा का पूरा ध्यान जो है वो हिमाचल को जीतने को लेकर है।
बिल्कुल पूरा ज़ोर लगाया है, दो वो बहुत बड़ी रैलीज कर चुके हैं। अब रैलीज में लोकल लोग तो कम थे, लेकिन एक इम्प्रेशन, एक दबाव ज़रूर पड़ता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन कहीं ना कहीं मेरा अभी भी ये मानना है कि ये कुछ दिन पहले वो जो शाहपुर में जो केजरीवाल रैली करके आए और उसमें वो सीधा सीधा मैसेज दे के आए कि corrupt governments, corrupt governments, Bhajpa Congress की करप्ट गवर्नमेंट्स।
जी।
तो मुझे हैरानी है कि किसी ने भी, ना बीजेपी ने ना कांग्रेस ने उसका कोई जवाब नहीं दिया। ओवर द ईयर्स अगर कोई भी गवर्नमेंट रही हो, कांग्रेस हो बीजेपी हो, तो हिमाचल ने जो प्रोग्रेस किया है वो वो देखने वाला है। हो सकता है करप्शन भी रही है हर लेवल पे।
लेकिन लेकिन अंजू रंजू जी, जिस तरह से केजरीवाल का तरीका है अपनी जनसभा को एड्रेस करने का, लेकिन हिमाचल में जब हम जाते हैं चुनावी जनसभाओं में तो ये तरीका नज़र नहीं आता। हिमाचल के चाहे कितने भी बड़े नेता हो, लेकिन इस तरह से आक्रामक जो है वो एक्शन में, एक्शन मोड में नज़र नहीं आते। जयराम ठाकुर की हमने जो बात सुनी थी जब केजरीवाल ने आरोप लगाए थे कि नकल मार ली है, तो उन्होंने संस्कारों का हवाला दिया था, कहा था कि हिमाचल में इस तरह की राजनीति को हाँ यहाँ पर बढ़ावा नहीं दे सकते और हम एक संस्कार के तहत यहाँ पर राजनीति करते हैं।
हम्म।
तो ये कितना एक्सेप्टेबल है यहाँ हिमाचल प्रदेश में?
देखिए, केजरीवाल बहुत जोर लगाएंगे अब, क्योंकि केजरीवाल की रणनीति में है कि वो छोटी स्टेट्स में अपनी प्रेजेंस दिखा रहे हैं।
हम्म।
उत्तराखंड था, दिल्ली के बाद वो उत्तराखंड, गोवा, फिर पंजाब, अब हिमाचल।
हम्म। जी।
लेकिन एक चीज़ हिमाचल में जो फैक्टर बहुत बड़ा काम करेगा केजरीवाल के लिए, पंजाब में परफॉर्मेंस।
हम्म। जी।
पंजाब हिमाचल का बॉर्डर लगता है।
हम्म।
अब पंजाब में जो हो रहा है कि पहले आपने कहा था कर्ज माफ़ करेंगे किसानों के, आप नोटिस दे रहे हैं, ये मैसेज है।
जी।
फिर आपने सीधे सीधे अपने 18 departments including education and health वो दिल्ली के साथ आप जोड़ रहे हैं।
हम्म।
आपने आज एमओयू भी साइन कर लिया है।
जी। हम्म।
तो मुझे नहीं लगता कि हिमाचल का जो वोटर है वो कभी भी ये चाहेगा कि उसको दिल्ली से रूल किया जाए। शायद पंजाब का वोटर जो था वो कांग्रेस अकाली से बहुत परेशान हो चुका था और उसने ऑल्टरनेटिव आप चुना है।
पर हिमाचल की रंजू जी यहाँ पर रोकना चाहूंगी, हिमाचल की जनता अभी भी ये एक सेंस है वोटर्स के बीच में इस तरह की कि जो जयराम सरकार है उसका भी नेतृत्व केंद्र के हाथ में है, वो एक सिर्फ कठपुतली की तरह यहाँ पर सरकार चला रहे हैं, जबकि केंद्र के तरह से ही जो भी इनको कमांड मिलती है वही वो फॉलो करते हैं।
देखिए, स्टेट्स में जो है वो सेंटर की पॉलिसीज़ तो लागू ही होती हैं, चाहे कोई भी चीफ मिनिस्टर आए, चाहे वो बीजेपी से हो कांग्रेस हो, सेंटर में जो गवर्नमेंट है, जो सेंटर की पॉलिसीज़ है वो तो हर गवर्नमेंट में इम्प्लीमेंट होती हैं, आपको फंड सेंटर से लेना है।
हम्म। हम्म।
ये सही बात है कि जयराम पे भी कांग्रेस एलिगेशन लगाती है कि he is being ruled by the centre.
हम्म। हम्म। जी।
तो जब कांग्रेस की गवर्नमेंट आती है, they are also ruled by centre, I mean they are high command.
hmm. जी।
लेकिन ये ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हिमाचल ने वीरभद्र और शांता कुमार जैसे बहुत स्ट्रॉन्ग लीडर देखे हैं।
जी।
Even Dhumal was very strong.
कि उनका अपनी एक डिसीज़न पावर था, वो अपने तरीके से रूल करते थे। इवन जयराम ठाकुर को भी अगर देखा जाए तो जो तो सेंट्रल पॉलिसीज़ हैं और हिमाचल इतना छोटा स्टेट है कि उसको फाइनेंस के लिए उस स्टेट स्टेट सेंटर की तरफ़ देखना ही पड़ता है।
हम्म।
तो उसमें ये एलिगेशन लगना स्वाभाविक है, गवर्नमेंट चाहे कोई भी हो।
जी।
लेकिन जो स्टेट के अपने निर्णय हैं वो स्टेट की उसके हिसाब से लिए जाते हैं और आई थिंक जयराम गवर्नमेंट भी वो कर रही है।
हम्म।
वीरभद्र Singh government has been doing it, Shanta Kumar government has been doing it and Dhumal government has also been doing it. But whereas in Punjab आप एक एमओयू साइन करके 18 के 18 डिपार्टमेंट्स में जो डिसीजन होने हैं वो दिल्ली से होंगे।
हम्म।
This is entirely different. तो ये जो मैसेज जो हिमाचल में जाएगा, अब आपने 300 यूनिट बिजली मुफ्त कर दी, हिमाचल ने 125 यूनिट मुफ्त कर दी, लेकिन पंजाब में प्रॉब्लम ये है कि बिजली नहीं है, छः छः घंटे के कट्स लग रहे हैं और हिमाचल में तो बिजली की प्रोडक्शन है, तो हो सकता है आप वहाँ गेम खेले कि हम सारी बिजली मुफ्त दे देंगे, लेकिन अब अगर आप फील्ड में जाइए और लोगों की मेंटेलिटी देखिए तो वो कहते हैं हमें सर्विस चाहिए, we need service, we are ready to pay.
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो हिमाचल में जो ये मुफ्त मुफ्त वाला है वो तो ऑलरेडी उनको उन वहाँ पे इतना प्ले नहीं करेगा मुफ्त वाला।
ये शायद उतना प्लेफुल नहीं रहेगा है आप जी। कांग्रेस की बात करती हूँ मैं, क्योंकि कांग्रेस में इस बहुत बड़ा फेरबदल हुआ है, तो आ, प्रतिभा सिंह क्या सीएम का चेहरा बन सकती हैं? सांसद हैं और वीरभद्र परिवार से हैं, उनकी विधवा हैं, तो लेगेसी मेंटेन रखने के लिए, क्योंकि फिलहाल तो कांग्रेस की गुटबाजी को एकजुट करने की कोशिश हाईकमान ने की है, लेकिन सीएम फेस जो है अभी भी एक बड़ा चैलेंज हाईकमान के लिए बना हुआ है। प्रतिभा सिंह को किस तरह से आंकती है इस पैमाने पर?
इस सारे निर्णय से गुटबाजी पे मैं तो ये कहूँगी कि कॉस्मेटिक सर्जरी हुआ है, वो कब उतर जाए आपको नहीं पता है, क्योंकि इतने सीनियर लोग बैठे हैं इस वक्त कांग्रेस में कि पिछली बार मंडी रीजन से ही देख लीजिए आप, कौल सिंह जैसे बहुत सीनियर लीडर्स हैं कि ठीक है उन्होंने पिछले इलेक्शंस में प्रतिभा सिंह का साथ दे दिया, लेकिन चीफ मिनिस्टर बनने की एम्बिशन सबकी है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
मंडी में कौल सिंह है, रंगीला राम राव है, या इधर से आ जाइए आप तो ऊना में मुकेश अग्निहोत्री बैठे हैं, और अपर हिमाचल से भी बहुत स्ट्रांग, बहुत सीनियर कांग्रेस लीडर्स हैं जिनकी चीफ मिनिस्टर बनने की एम्बिशन हमेशा रही है।
हम्म। हम्म।
So Pratibha Singh has never been in, ठीक है वो पहले भी एमपी रह चुकी हैं, वीरभद्र सिंह के साथ उन्होंने बहुत क्लोजली काम किया है, पर वो उस तरह से एक्टिव पॉलिटिक्स में नहीं थी कभी भी जिस तरह से बाकी थे।
जी। नहीं रही है, तो ऐसे में मुकेश अग्निहोत्री के चांसेस बढ़ जाते हैं, सीएलपी लीडर भी चुने गए हैं फिर से।
हिमाचल में ना जो अपर और लोअर वाला जो एक लड़ाई है ना, उसमें कांग्रेस में नॉर्मली जो है लोअर एरिया, जो लोअर हिमाचल के जो इधर हमीरपुर, ऊना, इस कांगड़ा एरिया के, उनको थोड़ा सा डाउन प्ले किया जाता है कांग्रेस में, आज से नहीं, मतलब फ्रॉम द बिगनिंग ओनली।
हम्म। जी। हम्म।
आप ये देखिए कि हिमाचल में जो लोअर रीजन के जो लो, लोग हैं, कांग्रेस में उनको नॉर्मली डाउन प्ले किया जाता है।
हम्म। हम्म।
अब ऐसे में मुकेश अग्निहोत्री के चांसेस, क्योंकि प्रतिभा सिंह मुकेश जी वीरभद्र के बहुत क्लोज थे, उसमें कोई शक नहीं है, लेकिन प्रतिभा सिंह के साथ वो वही लॉयल्टी निभा पाएंगे क्योंकि उनकी अपनी भी अब एक चीफ मिनिस्टर बनने की एक महत्वाकांक्षा है।
हम्म। हम्म।
तो वो प्रतिभा सिंह के साथ या बेटे के साथ कितने लॉयल रह पाते हैं, ये आप तो बार देखना पड़ेगा।
पर ज-, जैसे कि प्रतिभा सिंह मान गई थी कि, अ, अ, जैसे ये शर्त रखी गई, अ, अंदर अंदर कि जो भी, अ, कांग्रेस की कमान संभालेगा उससे चुनाव नहीं लड़ना होगा, तो प्रतिभा सिंह फौरन मान गई कि हम, अ, ठीक है मैं चुनाव नहीं लड़ूंगी, अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी कबूलती हूँ। तो हो सकता है कि मुकेश अग्निहोत्री, क्योंकि एक, अ, एंटी वीरभद्र खेमा भी उतना नहीं माने जाते जैसे कि सुक्खू माने जाते रहे हैं, तो इस चीज़ का उनको फायदा मिल सकता है।
मुझे अभी भी थोड़ा सा डाउट है क्योंकि प्रतिभा सिंह को भी अगर कांग्रेस के साथ, कांग्रेस में अपना एक बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रुप बनाना है, प्रेशर ग्रुप हम जिनको हम कह सकते हैं, तो डेफिनेटली अपर हिमाचल से किसी को चुनेंगी और हो सकता है वो अपने ही बेटे पे दाव खेलें।
जी। हम्म। हम्म।
वो उनकी बेटी भी अब थोड़ा एक्टिव हो रही है, जो वीरभद्र सिंह जी की बड़ी बेटी हैं वो भी एक्टिव हो रही हैं।
हम्म। हम्म।
सो I don't know कि इस सारे में प्रतिभा सिंह, क्योंकि उसको अपना अब एक कांग्रेस में प्रेशर ग्रुप बनाना है, तो ऐसे में वो मुकेश अग्निहोत्री को कहाँ तक सपोर्ट कर पाएंगे, मेरे को थोड़ा सा डाउटफुल लगता है।
जी। हम्म। हम्म। सीधे सीधे जो बीजेपी है उनके पास ए, इस फेरबदल के बाद एक जो पॉइंट आया है करप्शन का, प्रतिभा सिंह करप्शन के चार्जेस से फेस करती रही, पूरी वीरभद्र फैमिली पर करप्शन के चार्जेस थे। ऐसे में क्योंकि करप्शन हिमाचल का भी एक अहम मुद्दा रहा है, जयराम सरकार के भीतर भी कई बार सवाल उठते रहे हैं, कई माफियाओं के एक्टिव होने का, कई अधिकारियों के एक्टिव होने का करप्शन के प्रैक्टिसेस में आरोप लगते रहे हैं, तो बीजेपी किस तरह से यूज़ कर सकती है प्रतिभा सिंह के खिलाफ?
देखिए, बीजेपी का तो हर स्टेट में ऐसे ही है कि करप्शन उनका मेन इशू रहता है, लेकिन हिमाचल में करप्शन कभी बहुत बड़ा इशू बन नहीं पाया, क्योंकि जब धूमल को इन्होंने चीफ चीफ मिनिस्टर का चेहरा बनाया था, अनफॉर्चुनेटली वो इलेक्शन हार गए।
हम्म। हम्म। जी।
उस वक्त अनुराग ठाकुर के ऊपर बहुत बड़े करप्शन चार्जेस लगे थे बीसीसीआई के, और फिर उनको सुप्रीम कोर्ट में माफ़ी भी मांगनी पड़ी थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन उससे धूमल खुद तो इलेक्शन हार गए, लेकिन बीजेपी का मेजोरिटी आई उसमें।
हम्म। हम्म।
और मैं, मैंने ये देखा है कि हिमाचल, मैंने बहुत लंबे समय तक हिमाचल इलेक्शंस कवर किया है, तो हिमाचल में अब एक तो दो तरह की लड़ाई होती है, एक अपर लोअर की होती है, एक राजा साहब वर्सेस ऑल, तीसरी लड़ाई उसमें होती है जातिवाद की।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हिमाचल में ये तीन चार जो चीज़ें हैं ना, ये इतनी प्रोमिनेंट होती हैं इलेक्शंस में कि जो आप करप्शन का इशू उठाते हो वो कुछ सर्टेन पॉकेट्स में तो मैटर करता है, लेकिन ओवरऑल वो एक इलेक्शन सिनेरियो बदल दे, ये मैंने आज तक देखा नहीं।
हम्म। तो आप ये कह रहे हैं कि कास्ट को जिस तरह से बैलेंस करने की कोशिश की है हाईकमान ने, उनको ये पता है कि वोटर किस तरह से यहाँ पर वोटिंग करता है हिमाचल प्रदेश।
एब्सोल्युटली हिमाचल में कास्ट बेस्ड आज भी जो वोटिंग है वो बहुत स्ट्रांग है।
हम्म।
तो आप देखिए ना, प्रतिभा सिंह के साथ राजपूत लॉबी बहुत स्ट्रांग है हिमाचल में।
हम्म।
फिर आपने जो चार वो वर्किंग वो बनाया है, वो आपने हर कास्ट के वो कोशिश ये की है कि आप हर कास्ट को उसमें जो प्रतिनिधित्व दे पाए।
हम्म। प्रतिनिधित्व मिले। जी जी।
तो आई थिंक इस बारी हाईकमान में कोई सही राय दी गई है कि वो चा
हम्म। तो ये राय क्या प्रशांत किशोर की हो सकती है?
नहीं, वो तो ऑलरेडी छोड़ गए ना। आई डोंट थिंक सो कि ये प्रशांत किशोर की राय हो सकती है। ये मुझे ऐसे लगता है कि इस बार हिमाचल के ही किसी बड़े अच्छे किसी उसकी सुनी गई है या सर्वे करवाया होगा, इंटरनल सर्वे तो हो ही रहा था कांग्रेस का।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो कांग्रेस ने एक बड़ा दाव, बहुत बड़ा दाव खेला है कि सारी कास्ट को भी रिप्रेजेंटेशन दी है।
हम्म।
वीरभद्र सिंह की जो एक सिंपैथी जो एक लोगों के दिलों में आज भी एक जगह है, उसको भी कैश करने के लिए पूरा ग्राउंड तैयार कर लिया गया है।
जी। हम्म।
और वीरभद्र सिंह की लीगेसी को बचाने के लिए प्रतिभा सिंह को एक बड़ा प्रोमिनेंट चेहरा बनाया गया। तो मुझे लगता है कांग्रेस ने एक बड़ा सोची समझी जो चाल है वो खेली है इस बार।
जी। रंजू जी, लेगेसी की बार बार हमने बात की कि हिमाचल की जो जनता है जब वोट करने जाती है तो लेगेसी का भी ध्यान रखती है कि एक प्यार की राजनीति भी यहाँ पर दिखाई जाती है। लेकिन क्या वजह, क्योंकि अब तो वीरभद्र सिंह अब नहीं रहे हैं जनता के बीच, तो ऐसे में एक बड़ा कद्दावर नेता अब कांग्रेस की ज़रूरत है। ऐसे में कौन सा नेता आगे आते हुए दिख रहा है? अगर हम वीरभद्र सिंह के परिवार की बात छोड़ दें तो कांग्रेस में आपको कौन सा कद्दावर नेता दिख रहा है?
कांग्रेस में बहुत कौल सिंह जो हैं, रंगीला राम राव बैठे हैं, अब मुकेश अग्निहोत्री को भी हम कद्दावर नेताओं में ही मानते हैं।
जी। हम्म।
सुक्खू बहुत कोशिश में है, सुखविंदर सुक्खू की उन्हें भी एक बड़े उसमें, लेकिन अभी तक सुक्खू में वो कैलिबर दिखाई नहीं दिया है कि उनको एक कद्दावर नेता माने जाए।
हम्म।
कुलदीप राठौर प्रधान तो रहे, लेकिन अपनी वो एक कद्दावर नेता वाली इमेज नहीं बना पाए।
हम्म। हम्म।
आप ये, ये कहिए कि वो कुछ सीनियर कांग्रेस लीडर्स के हाथ में खेलते रहे, वो अपनी एक इमेज नहीं बना पाए।
हम्म। हम्म। राजेंद्र राणा किस तरह से?
राजेंद्र राणा भी कोशिश में है बहुत, लेकिन अब वीरभद्र सिंह के जाने के बाद उनको थोड़ी सी मुझे लगता है कि बैकफुट पे आए हैं वो, लेकिन अब कोशिश में है, प्रतिभा सिंह के क्लोज जाने की वो पूरी कोशिश में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
विक्रमादित्य के साथ वो अच्छे संबंध बना के चल रहे हैं और मुकेश से भी अच्छे संबंध बना के चलते हैं, तो वो भी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन चीफ मिनिस्टर का चेहरा हो पाएंगे मुझे इस पे शक है।
हम्म। हम्म। जी।
सो चीफ मिनिस्टर के लिए मुझे ऐसे लगता है कि अल्टीमेटली वीरभद्र की फैमिली में ही कोई आएगा। इलेक्शन तो बाद में भी लड़े जा सकते हैं, हो सकता है प्रतिभा सिंह ही चीफ मिनिस्टर का चेहरा आए, इलेक्शन तो विद इन सिक्स मंथ्स दोबारा भी लड़ सकते हैं,
हम्म। पर जैसा आपने कहा कि वो एक्टिव पॉलिटिक्स में उतनी इन्वॉल्व नहीं रहती हैं प्रतिभा।
लेकिन वीरभद्र सिंह की लेगेसी तो कैरी कर रही है ना,
हम्म। तो जनता में एक्सेप्टेंस उनके नाम पर जल्दी होगी।
एक्सेप्टेंस है, क्योंकि वीरभद्र सिंह के साथ स्टेट के जो हिमाचल के लोग हैं वो भावनात्मक रूप से जुड़े हैं।
हम्म। खासकर अपर हिमाचल की बात कर जाए।
अपर हिमाचल में और लोअर में भी बहुत रिस्पेक्ट है वीरभद्र सिंह की।
हम्म।
और अब इस इस सारे सिनेरियो में बाली एक बहुत स्ट्रांग लीडर हो सकते थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनकी डेथ हो गई।
हम्म।
तो अब कांग्रेस को एक बहुत प्रतिभा सिंह के बाद अब ये देखना होगा कि कौन सा स्ट्रॉन्ग चेहरा कांग्रेस तलाश करती है।
जी, तो ए, एक बात आज प्रतिभा सिंह ने ये कही रंजू जी पहले दिन अध्यक्ष के तौर पर कि वीरभद्र सिंह के काम को आज भी जनता याद करती है, तो ये चीज़ वाकई में जनता के बीच में अभी भी कितनी मौजूद है, क्या कहती हैं आप इसके बारे में?
मैं लास्ट जो मंडी इलेक्शन हुआ था तो मैंने मंडी में जब लोकसभा का बाई इलेक्शन चल रहा था, जब प्रतिभा सिंह जीती हैं, तो मैं थोड़ा ट्रेवल किया था मंडी में।
हम्म।
तो उस वक्त जो वहाँ जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है बीजेपी की, जयराम ठाकुर की गवर्नमेंट है, उन्होंने जो काम किए थे वो याद नहीं थे लोगों को, हालांकि वो काम चल रहे हैं, लेकिन जो वीरभद्र सिंह as a chief minister और एज एन एमपी मंडी के लिए जो करके गए वो लोगों को आज भी याद है।
जी। हम्म। हम्म।
राजा जी आए थे जी, राजा जी यहाँ आए थे, राजा जी यहाँ बैठे थे, राजा जी ने ये कहा था, राजा जी ने मतलब वो एक ट्रू सेंस में ना एक राजा की तरह मतलब आज भी उनको याद किया जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
करप्शन चार्जेस लगे हिमाचल में, लोगों ने माना ही नहीं कि ये करप्शन राजा जी ने किया, वो उनकी ये माना लोगों ने कि वो उनकी वाइफ या उनकी फैमिली कर सकती है, राजा जी नहीं कर सकते।
<laughs> जी।
तो इस तरह की एक इमेज भी वीरभद्र सिंह की थी। और मैं जब जर्नलिज्म शुरू किया था तो हिमाचल में फंड्स की बहुत ज़्यादा कमी थी, तो माल रोड पे एक रैली हुई थी जिसमें कांग्रेस के बड़े सीनियर लीडर्स आए थे और हिमाचल की डिमांड्स को लेकर के मैंने वीरभद्र सिंह को रोते हुए देखा है वहाँ पे सीनियर लीडर्स के सामने।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह की उनकी वो जो एक स्टेट के साथ अटैचमेंट थी, तो उसको देखते हुए जो स्टेट के लोग थे वो भावनात्मक रूप से उनके साथ जुड़े हुए थे और आज भी लगता है मुझे कि जुड़े हैं। और ये लेगेसी अभी कुछ साल और चलेगी कि उनकी वो जो जो उनके काम है या whatever use to से, वो लोगों को याद है अभी भी।
हम्म।
मैंने पीछे अभी रिसेंटली मंडी इलेक्शन में देखा है, प्रेजेंट गवर्नमेंट के काम नहीं लोग गिनाते हैं, राजा जी जो कर गए वो गिनाते हैं।
हम्म। हम्म।
सो ये लेगेसी बहुत स्ट्रांग है। और इस बारी क्योंकि हिमाचल में जो है वो मान के चलते हैं कि हर पाँच साल बाद गवर्नमेंट बदलती है, तो मैंने चीफ मिनिस्टर को कहीं कहते सुना था कि हम इस बारी गवर्नमेंट नहीं बदलेगी क्योंकि जो वीरभद्र सिंह के जाने से जो वैक्यूम हुआ है वो कांग्रेस भर नहीं पाएगी।
बदलती है जी। हम्म।
मुझे लगता है अगर बीजेपी इस सोच में चल रही है तो शायद वो बहुत गलत सोच में है।
हम्म।
राजा का वैक्यूम नहीं हुआ है, Raja is more stronger whether is there और वेदर is not there.
हम्म।
और प्रतिभा सिंह को अध्यक्ष बना करके कांग्रेस ने उस लेगेसी को और वो जो लोगों की भावनाएं हैं उसको जिंदा रखा है।
जी।
तो बीजेपी के लिए बहुत मुश्किल टाइम आने वाला है।
जी। ये लेगेसी जो कांग्रेस के पास है वीरभद्र के तौर पर, वो ना ही बीजेपी के पास है और आम आदमी पार्टी तो अभी जी।
तो अभी कुछ भी, वो अभी तो वो अपना आधार तलाश रहे हैं हिमाचल में।
जी, जिसको धूमल परिवार ने कोशिश की थी कि अपने आप को खड़ा करने के लिए एक समानांतर वीरभद्र परिवार के खिलाफ, लेकिन बीजेपी ने खुद ही इसको ब्रेक कर दिया। तो बीजेपी की कहीं इसमें आप कहेंगे कि कुछ इसे एक चूक बीजेपी मानेंगी क्योंकि हिमाचल की जो जनता है बार बार यही कहा जाता है कि वो एक शांति प्रिय लोग के तौर पर जाने जाते हैं, उन्हें फ्रीबीज नहीं चाहिए, उन्हें सर्विसेज अगर लेनी है तो उसके लिए पैसे वो अदा कर सकते हैं, क्योंकि अगर दूसरे राज्यों की तुलना में देखा जाए तो हिमाचल में लोग मेहनतकश हैं और काफ़ी हद तक संपन्न भी हैं और साक्षरता दर भी देखी जाए तो काफ़ी अच्छी है यहाँ पर।
उस वो हंड्रेड परसेंट है। हिमाचल में पर कैपिटल इनकम पूरे इंडिया में सेकंड नंबर पे है, लोग बहुत मेहनती हैं।
जी।
और फ्रूट बाउल एक टाइम पे तो फ्रूट बाउल था ये पूरे इंडिया का, Himachal was known as a fruit bowl.
जी। जी।
और ये जो आ, किसानों में भी कोई ऐसी हमने रोष नहीं देखा ड्यूरिंग किसान आंदोलन भी, क्योंकि जो जिस चीज़ का पंजाब में विरोध चल रहा था वो हिमाचल में ऑलरेडी है।
जी। हम्म।
ऑर्चर्ड्स में प्राइवेट कंपनीज आती हैं और वो वहाँ से उनको अच्छे रेट्स पे उनके जो प्रोड्यूस हैं वो बिकते हैं। पहले सिर्फ एप्पल को गिना जाता था, अब लोअर हिमाचल में स्टोन फ्रूट की बहुत बड़ी एक मार्केट है।
हम्म।
एंड जो बेस्ट पोटैटोज़ हैं वो हिमाचल में ग्रो हो रहे हैं।
जी।
हनी की बहुत बड़ी उत्पादन जो है वो हिमाचल में हो रहा है।
हम्म।
तो इसलिए हिमाचल में अगर आप हिमाचल के विलेजेस में, इवन ट्राइबल एरियाज में भी अगर आप ट्रैवल करते हो एंड आप पंजाब के रिवर विलेजेस में ट्रैवल करते हो तो आपको बहुत डिफरेंस नज़र आएगा।
जी।
हंड्रेड परसेंट लिटरेसी हिमाचल में है, ओपन डेफिकेशन हिमाचल में ज़ीरो परसेंट है।
जी। हम्म।
आप किसी भी गांव में, किसी भी ट्राइबल एरियाज में चले जाइए, people have good houses, they have good schools, medical facilities बहुत अच्छी पसंद करते हैं।
क्योंकि वो खुद भी अपने खेतों में काम करना पसंद करते हैं, जबकि पंजाब में बिल्कुल अलग है, वहाँ पर मजदूर।
हाँ, पंजाब में तो वो बाहर से लेबर लाते हैं ना, लेकिन हिमाचल में ऐसा नहीं है, बहुत हार्ड वर्किंग है।
हम्म।
और पर कैपिटल इनकम ही आप देख लीजिए हिमाचल में, इंडिया में सेकंड या थर्ड नंबर पे है।
जी। हम्म।
तो एज सच हिमाचल में पॉवर्टी या खजाना खाली होने वाली इतनी बड़ी समस्या नहीं है।
हम्म।
पीपल वांट सर्विस और रोड कनेक्टिविटी आप हिमाचल में देखिए, I think एक टाइम पे तो मिस्टर प्रेम कुमार धूमल को सड़क वाला मुख्यमंत्री कहा जाता था, जिस तरह से रोड कनेक्टिविटी हुई है।
हम्म। हम्म।
लेकिन आपने एक बात कही कि धूमल को वीरभद्र सिंह के बराबर खड़ा करने की कोशिश की थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो इलेक्शन हार गए, इसलिए चीफ मिनिस्टर नहीं बन पाए।
जी।
लेकिन एक इंटरव्यू में और मिस्टर वीरभद्र सिंह ने मुझे खुद कहा था कि अगर मेरे बराबर का कोई स्टेट में लीडर है तो वो शांता कुमार है, बाकी मैं किसी को अपने बराबर का लीडर नहीं मानता हूँ।
हम्म। जी।
तो उनकी उसमें देखा जाए तो शायद शांता कुमार कहीं ना कहीं बराबर खड़े होते थे, लेकिन बीजेपी के इंटरनल पॉलिटिक्स है कि उनको साइडलाइन किया गया और धूमल को आगे लाया गया।
हम्म, कि बुजुर्गों को वो थोड़ा पीछे रखना पसंद करने लगे।
नहीं, उनको तो बहुत पहले ही साइडलाइन कर दिया गया था और धूमल को प्रमोट किया गया था, लेकिन धूमल साहब खुद ही इलेक्शन हार गए तो वो चीफ मिनिस्टर का वो ही लॉस्ट the chance of.
हम्म, जी, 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 जी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया रंजू जी, और आपसे हमने जाना कि किस तरह से हिमाचल में जो है क्या फैक्टर यहाँ पे जनता किस तरह से सोचती है और जनता जैसे सोचती है शायद हाई कमान जो है कांग्रेस की वो ये समझने में कामयाब हुई है, तभी प्रतिभा सिंह को दोबारा से अध्यक्ष चुना गया है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका रंजू एरी जी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमें थम्स अप ज़रूर दे, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारे आज के इस वीडियो में आपको कौन सी बात सबसे ज़्यादा पसंद आई है हमें प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो आखिर तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। नमस्कार।